स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TH CLASSES पर। हमारा मोटो है वी टीच अचीव, यानी हम पढ़ाएं और आप सभी अपनी लाइफ में सक्सेस अचीव करें। लेकर आ गए हैं हमारे चैनल पर जो चल रहे हैं most important chapters with questions, उसकी मैराथन, उसी का एक और नया चैप्टर हिंदी में, हिंदी में है ये, ठीक है। हिंदी का क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए फिफ्थ चैप्टर आज हम देखने वाले हैं, जिसका नाम है रहीम। इससे पहले के चार चैप्टर्स मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ। वीडियो के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से चेक कर सकते हैं। और अगर लिंक ना मिले तो आप प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा और चैनल पर भी विजिट करके आप देख सकते हैं, जिसमें मैंने आपको क्लियरली चार चैप्टर्स पिछले बहुत अच्छे से डीपली समझाया है। अगर आप चैप्टर्स समझ लेते हो तो आपको कुछ और एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं होती, कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स देखने की ज़रूरत नहीं होती। बस आप बुक में से ही आता है जो भी आएगा, आप बस चैप्टर को अच्छी तरह समझिए और पढ़िए। आपको मेरी गारंटी है कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने की या समझने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चैप्टर का नाम है रहीम। मैं इस चैनल की होस्ट तनु। स्टार्ट कर लेते हैं हमारी वीडियो को, लेकिन उससे पहले अगर चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आपको सारी एन एस से लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहें। साथ ही साथ आपके exam ki taiyari भी हमारे चैनल पर चल रही है, जो कि आपकी अच्छी हो जाती है इस चैनल से। उसके साथ साथ बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि आपके पास सारी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम इससे आ जाएंगी। और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा अपने सभी साथियों के साथ। इससे पहले के चैप्टर्स जो थे वो थे हमारे भक्तिकालीन कविताएँ, ठीक है। तो हमने भक्तिकालीन कविताएँ इससे पहले की पढ़ी हैं। अब हम पढ़ेंगे रहीम के दोहे, सोरठे और कुछ रवैये, ठीक है। तो वो हम पढ़ने वाले हैं। रहीम जो हैं एक भक्तिकालीन कवि से हटकर कुछ ऐसे कवि हैं जो हमें जीवन में प्रेरणा देते हैं, ठीक है। इनकी कविताएं या इनके जो दोहे होते हैं वो जीवन में प्रेरणा देकर जाते हैं और कुछ सीख हमें देते हैं। तो रहीम के दोहे चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो मैं इंट्रोडक्शन ही बता दूँ चैप्टर का। आप कुछ भक्तिकालीन कविताएं पढ़ चुके हैं पिछले चार चैप्टर्स में। आपने अनुभव किया होगा कि इस काल की कविता में ईश्वर भक्ति के साथ मनुष्य की दैनिक जीवन की उलझनों का भी वर्णन है और उनसे छुटकारा पाने के लिए आवश्यक नैतिक बल प्राप्त करने के उपायों का भी उल्लेख है। तो हमने जितनी भी कविताएँ पढ़ी उसमें ईश्वर भक्ति के साथ साथ दैनिक जीवन की उलझनों को कैसे सुलझाया जाए, ये सारी चीज़ें बताई हैं। कवि रहीम भक्तिकाल और रीतिकाल के मिलन बिंदु पर हैं। उन्होंने भक्ति, नीति और श्रृंगार का बहुत सुंदर निरूपण किया है, ठीक है। उनके जो दोहे मिलते हैं उनसे हमें भक्ति, नीति और श्रृंगार तीनों चीज़ों का बहुत अच्छा मिश्रण मिल जाता है। ये विशेष रूप से अपने नीतिपरक दोहों के लिए विख्यात हैं। आपने मेनली सुना होगा रहीम के दोहे, है ना, कभी बचपन में भी सुना हो या फिर अभी भी अपने बुक्स में सुना हो रहीम के दोहे, तो ये बहुत ज़्यादा विख्यात है, बहुत ज़्यादा फेमस है, ठीक है। तो ये दोहे हैं आज हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। छंदों में उन्हें दोहा, सोरठा और बरवे अधिक प्रिय हैं। तो उनके जो छंद मिलते हैं उनमें उसके दोहे तो सबसे ज़्यादा मिलते हैं, सोरठा मिलते हैं और बरवे मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका उद्देश्य आ जाएगा कि इस पाठ को पढ़ने के बाद आपको क्या-क्या चीज़ें आ जाएंगी, तो ये सारी चीज़ें आपको आने वाली हैं।
उसके बाद ये क्रियाकलाप है, आप इसको स्किप कर दीजिएगा और बढ़ते हैं हमारे मूल पाठ की ओर। तो ये हमारा मूल पाठ है, यहाँ से आपके दोहे स्टार्ट हो रहे हैं और साथ में आपके इस साइड देखिए मैं दिखा देती हूँ आपको, इस साइड आपके शब्दार्थ दिए होते हैं। जैसे अगर जो वर्ड आपको समझ ना आए यहाँ से, आप यहाँ से समझ सकते हैं, but as you can see मैं आपको बता रही हूँ तो आपको कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको पहला दोहा का मतलब समझा देती हूँ। जो रहीम ओछो बढ़े तो अति ही इतराए, प्यादे सो फर्जी भयो टेढ़ो टेढ़ो जाए। आपने ये जो है कहावत भी सुनी होगी, प्यादे सो फर्जी भयो टेढ़ो टेढ़ो जाए। इसमें रहीम कहते हैं जो रहीम ओछो, ओछो का मतलब होता है गिरा हुआ, ठीक है, बढ़े यानी जो बढ़ बढ़ता है, तो अति ही इतराए। अब आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी, जब भी किसी आ, मतलब नॉर्मल से इंसान को अगर ज़्यादा पैसा मिल जाए तो वो क्या करता है, कुछ ही इंसान होते हैं जो उसको संभाल पाते हैं, लेकिन ज़्यादातर इंसान जो हैं अपना रवैया बदल देते हैं, है ना। अगर नॉर्मल इंसान को या मध्यम वर्ग के इंसान को बहुत सारा उसके पास पैसा आ जाए तो वो अपना नज़रिया बदल देगा, अपने बर्ताव बदल देगा। या फिर एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ, जैसे अगर किसी बच्चे को खिलौना मिलता है, जो खिलौना किसी किसी और बच्चे के पास नहीं है, ठीक है, वो खिलौना उसको दिया जाता है और उसके बाद वो उसका उसको वो क्या करता है, वो दूसरे बच्चों से अपनी तुलना करने लग जाता है कि देखो मेरे पास तो ऐसा खिलौना है, किसी के पास ऐसा है ही नहीं, और वो थोड़ा इतरा जाता है। तो वही चीज़ यहाँ पे बताई गई है कि जो रहीम ओछो बढ़े तो अति ही इतराए, कि यहाँ पर हमें बताया गया है कि यदि किसी साधारण व्यक्ति को किन्हीं कारणों से कोई ऊंचा पद मिल जाता है तो वो उतना ही इतना इतराने लग जाता है, बहुत ज़्यादा वो इतराने लग जाता है। प्यादे सो फर्जो भयो फर्जी भयो टेढ़ो टेढ़ो जाए। अब आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी, यहाँ पे रहीम ने शतरंज का एक जो है एग्जाम्पल दिया है। शतरंज में आपने देखा होगा जो भी प्यादा जहाँ भी पहुँच जाता है वो उसकी ही चाल चलने लग जाता है, है ना। जैसे वो तिरछे खानों में जितनी भी दूर चल सकता है वो उसकी ही चाल चलने लग जाएगा। जैसे अगर वज़ीर के पास वो पहुँच जाता है वज़ीर के खाने में, तो वो वज़ीर की चाल चलने लग जाता है। इसीलिए वो कहते हैं कि जिसको जितना मिले और उतना ही अगर उसको ज़्यादा मिल जाता है तो वो टेढ़ो टेढ़ो चलने लग जाता है, मतलब उल्टे सीधे रास्ते पे चलने लग जाता है। यही इसका पूरा मतलब था। उसके बाद आपका सेकेंड दोहा है, जो रहीम गति दीप की कुल कपूत गति सोए, बारे उजियारो लगे बढ़े अंधेरो होए। यहाँ पर हमें बताया गया है कि इसमें हमें एक कपूत, कपूत होता है अगर कोई गलत इंसान पैदा हो जाता है, छोटा बच्चा, ठीक है। अगर छोटे बच्चों को मतलब जैसे आपने देखा होगा कोई छोटा बच्चा है वो गाली दे रहा है, ठीक है, तो वो उसके माँ बाप उसको एंजॉय करते हैं कि हाँ कोई बात नहीं छोटा है। लेकिन अगर वही चीज़ वो बड़ा होके करे तो उसके माँ बाप क्या बोलते हैं कि ये तो हमारे घर में कपूत पैदा हो गया है ना। तो वही चीज़ यहाँ पे बताई गई है कि यहाँ पर कपूत का जो वो है, इसको कवि ने, इसको रहीम ने दीप के साथ यानी दीपक के साथ कंपेयर किया है। जैसे दीपक जो होता है उस उसको जब जलाया जाता है, बारे उजियारे जो उजियारो लगे, जब वो जलता है तो उजियारा देता है, है ना। ऐसे ही जब कपूत, जब ये कोई छोटा बच्चा होता है, जब वो जलता है यानी जब वो नई नई शरारतें करता है, नई नई चीज़ें सीखता है, गलत बातें बोलता है, तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में वो बहुत अच्छी लगती हैं। लेकिन जब जब जैसे ही जो दीपक होता है वो बुझने लग जाता है तो क्या होता है, अंधेरा छा जाता है, है ना। तो वैसे ही यहाँ बताया गया है, जब भी कोई कुपुत्र या पुत्र कुछ उल्टी सीधी बात बोलता है तो स्टार्टिंग में तो वो चीज़ें अच्छी लगती है, लेकिन उसकी ही ये शरारतें जब बड़ी होके वो करता है तो वही शरारतें, उसकी वही हरकतें माँ बाप के लिए दुखदाई हो जाती हैं। ठीक है, इसमें यही बताया गया है। और उसके बाद आपका तीसरा दोहा है, रहीमन असुआ नैन ढरी, जिय दुख प्रगट करई, जाही निकारो गेहते कसना भेद कही देई। ठीक है, तो रहीमन असुआ नैन ढरी, यहाँ पर हमें बताया गया है कि जो हमारे नैन होते हैं, जो हमारे नैन का मतलब है आंखें, ठीक है, आंसुआ मतलब आंसू, ढरी, ढरी मतलब गिरना, जिय दुख प्रगट, जिय का मतलब होता है दिल, ठीक है, दुख प्रकट करे, यहाँ पर बताया गया है कि जो हमारे आंसू होते हैं वो जब गिरते हैं तो हमारे मन का या हमारे हृदय का, दिल का दुख हमारा प्रकट करते हैं। वैसे ही जाहि निकारो गेहते कसना भेद कही देई, यहाँ पर एक एग्जाम्पल से हमें बताया गया है कि अगर हम अपने बॉडी पार्ट में से कुछ भी निकालते हैं तो वो हमारा जो दुख है वो प्रकट कर देता है। वैसे ही अगर हम अपने कहावत सुनी होगी, घर का भेदी लंका ढाए, है ना, जो विभीषण था उसको जब लंका से निकाल दिया गया, रावण ने जब उसको निकाला तो उसने क्या किया, उसने घर का भेद राम जी को दे दिया और उससे क्या हुआ, जो उसको पता चल गया राम जी को कि इस तरीके से इसका अंत होगा। तो वैसे ही बोला जाता है घर का भेदी लंका ढाए। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगर हम किसी भी चीज़ को, जाही निकारो गेह ते, गेह मतलब घर, जैसे ही हम किसी को घर से निकालते हैं तो वो घर का भेद लोगों को दे देता है। वैसे जो आंसू हैं वो भी हमारे शरीर का एक हिस्सा है, अगर हम उनको भी निकालते हैं तो वो भी हमारा दुख दूसरों को बता देता है। ठीक है, इसमें ये चीज़ बताई गई है। उसके बाद आपका चौथा दोहा है, आई होप यहाँ तक आपका क्लियर है। ठीक है, आप ध्यान से आराम से समझिए और अगर समझ ना आए तो बार बार आप इसको रिपीट करके वीडियो को देख लीजिएगा। चलिए फोर्थ दोहा देखते हैं। यह रहीम निज संग ले, जनमत जगत न कोए, बैर प्रीति अभ्यास जस होत होत ही होए। तो यहाँ पर इसमें बताया गया है कि यह रहीम निज संग ले, जब रहीम जो कहते हैं, रहीम जी कहते हैं जनमत यानी जन्म के साथ, जन्म के साथ, हमारे जन्म के साथ जब जो छोटा बच्चा पैदा होता है तो बैर का मतलब होता है वैर, ठीक है, किसी से दुश्मनी रखना, प्रेम का मतलब, प्रीति का मतलब प्रेम, अभ्यास का मतलब कि कोई भी हम काम करने की हमारे पास कौशल हो, ठीक है, और जस का मतलब होता है यश।
तो इसमें कह रहे हैं कि जन्म के साथ ये चारों चीज़ें नहीं मिलती, ये चारों चीज़ें जो हैं वो धीरे धीरे बढ़ती हैं। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि रहीम कहते हैं कि वैर यानी शत्रुता, प्रेम या किसी कार्य को करने का कौशल या यश, ये व्यक्ति के जन्मजात गुण नहीं है। ये जो हैं धीरे धीरे समय से प्राप्त होते हैं, बल्कि धीरे धीरे बढ़ते हैं, इसी से हमारा जो है विकास होता है। अब मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ। बैर यानी जो बैर होता है वो हमारा बचपन से तो स्टार्ट नहीं होता, हम जब पैदा होते तो हमें थोड़ी ना पता होता है हम किससे बैर रखें क्या करें, हम तो बस छोटे बच्चे होते हैं, हमें कुछ नहीं पता होता। प्रेम का भी हमें पता नहीं होता किससे क्या प्रेम करना। हाँ, पर हमारे अंदर भावनाएँ होती हैं कि हमारे जो माता पिता हैं उनसे हमारा प्रेम होता है। अभ्यास, अभ्यास भी किसी छोटे बच्चे को नहीं पता होता अभ्यास का क्या मतलब है। जस यानी यश का भी किसी को नहीं पता होता। तो ये सारी चीज़ें यहाँ धरती पर आने के बाद जब हम बड़े होते हैं धीरे धीरे हमारे अंदर जो है विकास विकसित होती रहती हैं। ठीक है, उसके बाद आपका फिफ्थ दोहा है, टूटे सुजन मनाइए जो टूटे सो बार, रहीमन फिरी फिरी पोहिए टूटे मुक्ताहार। यहाँ पर एक एग्जाम्पल से बनाया बताया गया है कि टूटे मुक्ताहार, मुक्ताहार यानी जो हमारे हार होता है, कोई भी मोतियों का हार, ठीक है, वो होता है मुक्ता हार। इसमें रहीम कह रहे हैं कि जैसे मोतियों का हार अगर टूट जाता है तो आप लोग क्या करते हो, आप खुद एक एग्जांपल से सोचिए, आपका मोतियों का हार टूट गया तो आप थोड़ी ना वो सारे मोती फेंक दोगे, है ना। आप क्या करोगे, दूसरी माला उसी मोतियों की दूसरी माला पिरोगे। तो इसी में वही बताया गया है, रहीम रहीम टूटे सुजन मनाइए। सुजन का मतलब होता है स्वजन, सजन यानी घर के जो लोग, घर के जो मेंबर होते हैं हमारे, या फिर सुजन का यहाँ पर एक और मीनिंग निकलता है सज्जन, ठीक है, जो अच्छे लोग हों उनकी भी यहाँ पर बात की गई है। जो टूटे सो बार, तो यहाँ पर कहते हैं कि अगर तुमसे कोई स्वजन या कोई सज्जन रूठ जाए तो उसे हम बार बार सौ बार आपको मनाना चाहिए। उसकी ऐसा नहीं करना चाहिए कि रूठ गया तो रूठ गया, ठीक है, उसको वैसे ही मनाना चाहिए जैसे कोई मोतियों का हार टूट जाता है तो उसको बार बार पिरोया जा सकता है, ठीक है, इसमें ही बात बताई गई है। उसके बाद आपका सिक्स्थ है, काज परे कछु और है, काज सरे कछु और, रहीमन भावर के भये नदी सेवरावत मोर। यहाँ पर बात कही गई है कि काज परे कछु और है, जब किसी इंसान का काज पड़ जाए, काज यानी काम, ठीक है, काम पर, काम के टाइम तो कुछ और है और काम निकलने के बाद कुछ और है, सरे माने निकलने के बाद, ठीक है। एक इंसान है जो अपना काम करवाने के लिए तो कुछ और मीठा मीठा बन जाता है और दूसरी तरफ जब उसका काम निकल जाता है तो वही उसके जो है मतलब गुस्सा गुस्सा उसको आने लग जाता है या फिर ऐसी ऐसी चीज़ें उसको हो जाती हैं। तो यहाँ पे यही बताया गया है कि काम पड़ने पर कुछ और है और काम निकल जाने के बाद कुछ और है। रहीमन भावर के भय नदी से रावत मोर। ऐसे ही जैसे दूल्हा जो होता है, मोर होता है जो दूल्हे के पगड़ी के ऊपर लगाया जाता है, दूल्हे के सहरे के ऊपर लगाया जाता है। तो दूल्हा जब तैयार हो रहा होता है तो उसके सहरे पर जो चीज़ लगाई जाती है उसको मोर बोलते हैं। तो जैसे दूल्हा तैयार हो और अपना जब काम निकल जाए उसका, तो वो अपनी जो है ऐंठ या फिर अपनी इतरा इतरावा इतरानापन वो दिखाने लग जाता है। यही चीज़ इसमें बताई गई है कि हमें हमेशा समान रहना चाहिए, कभी भी ये नहीं करना चाहिए कि हमारा काम निकल गया तो दूसरे के जो काम था उसको हम भूल जाएँ, ठीक है। यहाँ उसके बाद आपका सेवेंथ दोहा है, वे रहीम नर धन्य है पर उपकारी अंग, बाटन वारे के लगे ज्यों मेहंदी को रंग। यहाँ पर कहते हैं कि वो रहीम नर, नर यानी मनुष्य, वो मनुष्य धन्य है पर उपकारी रंग जो कि करते हैं मतलब दू, दू, दूसरे के उपकारी, पर मतलब दूसरों का, ठीक है, उपकारी का मतलब होता है उपकार करना। वो मनुष्य धन्य होते हैं जो अपने से पहले दूसरे का सोचते हैं। बाटन वारे के लगे जो मेहंदी को रंग, जैसे हम मेहंदी लगाते हैं तो उसके बाद मेहंदी तो हट जाती है लेकिन उसका रंग छूट जाता है, है ना, उसका रंग हमारे हाथों पर रह जाता है। वैसे ही हमें हमेशा दूसरों के ऊपर उपकार करना चाहिए, दूसरों के ऊपर अपनी दया भाव दिखाना चाहिए और दूसरों की हमेशा हेल्प करनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आपके दोहे कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट आपका सोरठा स्टार्ट होता है, ठीक है, सोरठा पढ़ लेते हैं क्या दिया हुआ है। पहला आठवां हमारा सोरठा है, रहीमन मोही ना सुहाए अभी पियावे मान बिनु, बरु विष दे बुलाए मान सहित मरिबो भलो। यहाँ पर जो रहीम जी हैं वो कहते हैं कि कोई जो है अपने बारे में रहीम जी कह रहे हैं, कोई मेरी, मेरा जो आत्मसम्मान है उसको ठेस पहुंचाकर मुझे अगर अमृत भी पिलाए, मोही ना सुहाए, मुझे वो नहीं सुहाएगा, अभी पियावे मान बिनु, अगर वो अमी, अमी का मतलब होता है अमृत, ठीक है, मान बिना अगर अमृत भी पिलाया जाए तो वो भी मुझे नहीं सहाएगा, वो मुझे बिल्कुल नहीं सहाएगा। बरु विष दे बुलाए मान सहित मरिबो भलो, कहते हैं कि अगर मान के साथ यानी सम्मान के साथ अगर विष दे दिया जाए तो वो कहीं ज़्यादा अच्छा है अगर बिना मान के अमृत पीना, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर ये बताया गया है कि यदि किसी से उसका आत्मसम्मान छीन लिया जाए तो उसके जीवन में कुछ भी नहीं बचता, फिर भी वो अमर होकर क्या करेगा, है ना। अगर उसको बिना मान के ही उसके आत्मसम्मान छीन कर उसको अमृत पिलाया जा रहा है तो वो क्या करेगा उस अमृत का। लेकिन अगर वहीं उसको मान के साथ विष भी दिया जा रहा है, प्रेम के साथ विष भी दिया जा रहा है, तो वो उसको हंसी हंसी या खुशी खुशी सह लेगा, ठीक है। यही इसमें चीज़ बताई जा रही है कि अपने आत्मसम्मान की हमेशा रक्षा करनी चाहिए। उसके बाद आपके बरवे स्टार्ट होते हैं, ये दो बरवे हैं आपके, नौवां और दसवां। बाहिर लेके दियावा वारन जाए, सासू ननद डिग पहुँचत देत बुझाए। यहाँ पर बरवे में हमारा हमेशा जो है प्रेम संबंध दिखाया जाता है। यहाँ पर हम इसे प्रेम संबंध दिखा रहे हैं। एक पत्नी जो होती है वो अपने पति का इंतज़ार कर रही है, ठीक है, वो अपने पति का घर लौटने का समय हो गया है उसके पति का, और वो दिन भर से अपने बिछड़े हुए पति से मिलने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है और उसका एक एक पल प्रिय की आहट के लिए जो है उसकी प्रतीक्षा में डूब रहा है। वो वो जो है इतनी ज़्यादा आतुर हो चुकी है कि वो दिया लेकर बाहर बार बार जाती है, वारन जाए, वारन यानी उसकी इंतज़ार करने जाए, लेकिन सासू ननद डिग पहुंचत, लेकिन वो क्या करती है, सासू ननद, उसकी जो सास और ननद है जो गेट पर बैठी हुई है, उसको देखते ही वो अपना जो दिया है वो बुझा देती है, देत बुझाए, उसको बुझा देती है। और वो क्यों बुझाती है, ताकि उसको जो है, उसको ये डर है कि उसकी जो सास या ननद है उसे ताना भी दे सकती है या फिर उसे इस चीज़ के लिए मार भी सकती है, ठीक है, कि तुम ऐसे कैसे दिया वगैरह लेकर उसका इंतज़ार कर रही हो। और उसके बाद टेंथ भी इसी से रिलेटेड है, लेके सुघरू खुरपिया पिए के साथ छबिए एक छतरिया बरखत पात। इसमें यहाँ पर बताया गया है कि लेके सुघरू, सुघरू यानी गृहिणी, जो जिसकी शादी हो जाए वो होती है सुघरू गृहिणी। खुरपिया, खुरपिया यानी खुरपी, खुरपी लेकर जो गृहिणी होती है वो पिया के साथ, पिया के साथ एक ही छतरी में, छबे एक छतरिया, एक ही छतरी में बरखत बात, जहाँ पर बरखा हो रही हो या बारिश हो रही हो उस मार्ग पर चल रही है। तो ये बात इसमें यहाँ पर बताई गई है कि खुरपी लेकर अपने पति के साथ या प्रिय के साथ एक ही छतरी में बरखा बर, बारिश के नीचे और एक ही मार्ग पर चल रही है। ठीक है, यहाँ पर आपके हो जाते हैं ये पूरे दोहे, बरवे और सो सोहाट सोराट कंप्लीट। ठीक है, और आई होप इससे आपकी हेल्प हुई हो और ये पूरे आपको मैंने अच्छी तरह समझा दिए हैं डीपली। और अभी भी आपका कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, क्योंकि मुझे उससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है और मुझे पता चलता है कि आप लोग आगे कौन सी वीडियोस और किस टाइप की वीडियोस चाहते हो, जिससे कि आपके एग्ज़ाम्स की तैयारी और अच्छी हो जाए। ठीक है, नीचे आपके बस ये इसी के शब्दार्थ दिए हुए हैं, अगर आप चाहते हैं आपको और अच्छी तरह से समझना है तो आप ये यहाँ से भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, ये पूरे व्याख्या वगैरह दी हुई है, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, नीचे टिप्पणी वगैरह आपको मिल जाती है। बट आपको मेन चैप्टर यही था, मूल पाठ आपका यहाँ तक था, आप इनके मतलब समझ लीजिए, आपको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। एंड आई होप यहाँ से आपको क्लियरली मतलब इनके पता चल गए हों, और पता चले हैं तो लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने जितने भी साथी हैं उनके साथ लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। लाइक पहले तो लाइक ही कर दीजिए वीडियो को, उसके साथ शेयर कर दीजिए अपने सभी साथियों के साथ। और चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो। Thanks for.